मैं दानव के तीन बेटे थे एक का नम ता तारकाक्ष एक का नम ता कमलाक्ष एक का नम ता बिद्धिन्मानी तीन बेटे थे तारकाक्ष कमलाक्ष बिद्धिन्मानी तीनों ने विचार किया कि ब्रमहंड को जीतना है तो इन्होंने क्या किया पाताल जितने बड़े बड़े खड़े खोग ले और उसमें धुआ वाली लगड़ियां डाल दी आग लगा दी और खोद उल्टा लटक कर पेड़ पर तब करने लगे ब्रह्मने नमा ब्रह्मने नमा ब्रह्मने नमा ब्रह्मने नमा ब्रह्मने नमा ने जितना विष्व को बरबाद करने के लिए तब किया यदि वो अच्छे के लिए करते तो खुद भी महान बन जाते मैं अजर बनूं मैं अमर बनूं मुझको कोई नहीं जीश सके हाजारों वर्सों तक धुआ पीते रहे के अखरे में ब्रहम्मा जी को आना पड़ा ब्रह्मर मांआ इर आक्षास लोक दो इनों की ज़्यदा पुजा कलते हैं यह तो सीव जी की या ब्रूमा जी की कि कि ब्रमा जी ने दरशन दी आ भरदान बंगोASE इनोंने का अजर ओर उद़्ना बना दीजे ब्रमा जी ने का इबात मुस्किल है हर आदमी अपने आपको अज़र अमर बनाना चाहता है ऐसे बताओ तुम मरोगे कैसे तो तीनों भाईयों ने गुद्धी लगाई कि ब्रह्मा जी हमको तीन गाउं दे दीजिए कि एक सोने का एक चांदी का और एक लोहे का तीन गाउं दे दीजिए और तीन गाउं दे दो और वह आकास में रहेंगे तीनों गाउं जिनका नाम होगा त्रिपुर प्रह्मा जी ने का और बोलो का तीनों गाउं में अम्रित के कुंड रहने चाहिए आप देखिए क्या-क्या मांग रहें लाकसर तीनों गाउं में अम्रित के कुंड रहने चाहिए एक बार उसमें करोडों अर्वों और आक्षस रह सके उसमें रहने वालों को तो सब दीखे पर वो किसी को नहीं दीखे प्रमा जी ने का अच्छे बर्दान मांग रहे हैं अभी रुकी का बोलो एक हजार वरस तक तीनों आकास में भ्रमन करते रहे और एक हजार वरस के बाद तीनों के दर्वाजे एक जगे मिले केवल एक मुर्थ के लिए उस समय हजार वरस तक त्राठक करने वाला जिसकी आँख नहीं हीली हो अदुद धनुस से अदुद बान से और अदुद व्यक्ती हमें मार सकता है जिस समय मारने का वक्त हो आकास में पुस्वमेग नाम के बद्दल होने चाहिए ये मुर्त होना चाहिए ये समय होना चाहिए अपने को अजर अबर बना लिया होना और ब्रह्मा जी को वरदान देना पड़ा अब आप कहेंगे ब्रमा जी को वरदान क्यों देना पड़ता है लड़का कितने ही बदमास हो प्रशन अच्छा करके आएगा इस्कूल में तो मास्टर को नंबर देना पड़ेगा और नहीं देना पड़ेगा ऐसे राक्षस कितने ही बुरेओं पर तब किया है तो देना पड़ता है आखरी में नाम पड़ात्र बुरा आसुल और ये तीनों भाईयों ने करोडों करोडों देत्यों को इकटा कर लिया इतना ही नहीं इन्होंने धर्टी पर धावा किया दर्टी खाली हो गई स्वरक पर धावा स्वरक खाली हो गया कई बार देवताओं से युद्ध हुआ देवता हार गए क्योंकि ये दिखाई नहीं देते ते त्रिपुर सारे धर्टी पर हाहाकार मचा दिया इन्होंने जब चाहे जहां धावा करके लुट ले देवताओं ने बहुत बार युद्ध किया पर कुछ नहीं कई बार राक्सस मारे गए तो इसके पार अम्रित के कुंड थे जिला ले दे दे तब सारे देवता रिशी दुखी होकर हार हार महादेव शीवा हार हार महादेव हार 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 महादेव शीवा हार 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 महादेव बंदे देवम उमापतिम सुरगुरुम् बंदे जगत कारणं बंदे पल्णग भूशनं ब्रिगदरं बंदे पसुनां पतिम्, बंदे सुरियं, शशांग वन्हिनेनां, बंदे मुपुंद प्रियं, बंदे भक्त जना स्वयं सबर्दं, बंदे सिवं संकरं, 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 ब इसलिए त्रिपुराशुर ने हर घर में शीव मंदिर बना दिया रोत्रिपुन्द लगाते थे रुद्राक्ष पहनते थे हर राक्षास दो-चार घंडा बेटके शीव का पूज़ुन करते थे पूजा तो करते थे अन्याय करने में कमजोर नहीं थे देव लोग मरते लोग नाग लोग सब को लूट लेते थे भगवान शंगरने का मैं कैसे मार सकता हूं कि पूजा करने वाले तब भगवान विष्णु जी ने कहा मैं यदि उनका पूजा करना बंद करा दू तो यदि मैं नास्तिक बना दू तो संकर जी ने कहता हूं मार देंगे प्रिये जनो भगवान शंकर से कहकर भगवान विष्णु एक तबस्वी का वेस बना करके त्रभुरासर में पहुँच गए वहां देगा हर आदमी त्रभुंड हर आदमी सीव भुजन तब भगवान ने वहां उपदेश देना सुरू किया कि जो संसार में है उसको जो भोगता नहीं है वो तो हिच्छा लेके ही मर जाता है इसलिए देवताओं राक्षसों खाओ पियो मजा करो क्या चोईज गंड़ा पूजा में लगे रहते हो और उन्होंने तीन जो बड़े राक्षस देना तीनों को ऐसी शिक्षा दी कि भगवान की शिक्षा से मोहित हो करके त्रभुरासर ने पूजा पाड़बंद कर दिया O conformums पेल पाइले सील के साथ बेठाक दी वहई भेढ़ देख से अची होनी जी Subscribe भागवान रामने भागवान रामने राजा बन गए राम सिता जी से जाना करना, जो काम करना पर कहिं के पास कभी बेठना नहीं सक्त मना कर दिया दा, नहीं क्योंकि कब व्यक्ति के अंदर कुभुद्धी का जागरन हो जाए और कब कुभुद्धी कौन सा खेल खेल जाए संसार में तुम तभी बड़े हो कि तुम जब कैसे लोगों के साथ बेटते उड़ते हो और जिन नाम के पुरुस की संगत की तुम रासुर ने शंकर भगवान की भूजा बंद कर दी इधर भगवान विश्नु गाय बनकर तीनों लोकों के अंदर जो अम्रित कुंड बने थे वो पी गए तब भगवान शंकर ने पाप भी करें और पुन्य भी करें कैसे चल सकता है तब भगवान शंकर ने बिचित्र रत बनाया बिचित्र धनुस बनाया बिचित्र भान बनाया बिचित्र घोडे बनाये जो आज तक सुनने में नहीं आए सी महिमन सोत्र में पढ़ते हैं आप लोग बगवान ने क्या बनाया रथक्षोडियंता सतधलित्र गेंद्रो दानो रथू रथांगे चंदार्पव रथचरण पानी सरविती देन्चोस्तिको यंद्रपर्कव रथचरण पानी सरविती देख्षोडियंता सतधलित्र गेंद्रो दानो रथू रथचरण पानी सरविती देख्षोस्तिको यंद्रपर्कव रथू विदेरेई प्रीडंत्यों नखलु पर जंता प्रभुदि है नावाशिवाया नावाशिवाया हाद जोडिये भगवान संकर ने ब्रह्मान्द का सबसे बड़ा धर्ती कारत बनाया धर्ती कितनी बड़ी क्योंकि उसका वर्दनता वीचितर रख सूर्य चंद्रमा के चक्के लगाए दर्ती से हज़ानों गुना बढ़े हैं सूर्य चंद्रमा उनके चक्र लगाए और उन्होंने सुमेरु पहाड का धनुस बनाया विश्च का सबसे भारी धनुस और उन्होंने धनुस के उपर बाण भगवान विश्णु को बनाया धनुस पर बाण रख करके अबार सक्ति वाले धनुस को ले करके जब धर्ती रत्वन करके चली सुरी चंद्रमा के चक्र लगे देवताओं के घोडे बनाए गए बासुकी सर्थ की रस्षी बनाए गए और भगवान शंकर तुर्पुरा असुर का बद करने जा रहे गए सारी धर्ती साथो समंद्रों के साथ चल पड़ी बद्वान शिव ने जटाजूट में गंगा को मान करके नमस्परबान लखा और एक हजार वरस तक त्राकर तुकि उसका दना एक हजार वरस यह एक जगह आठ रंखेगा हूई मार सकता है थे शिव ने 1,000 वरस तक त्राकर या कई कि अ नमस्षिवाए नमस्षिवाए सारासं सार कि तीनों पूर आकास में दिखाई नहीं देते हैं एक हजार वरस्वीता बर्दान के नमसार सोना का चांदी का लोहे का तीनों पूर दिखाई दिखाई दिए पर भगवान शंकर जो ही धनुस पर बान चड़ाने लगे ये क्या भगवान शंकर का अंगोठा हिलना बंदो गया है एक हजार वरस तक अंगोठा हिला ही नहीं देवता चिल्ला पड़े महाराज एक हजार वरस बात देवता वाले आज दिन आया यदि आज चुक गए तो फिर दस जाल परसों के बात अब शंकर जी क्या करे अंगोठा हिले ही नहीं कि उजी समय आकाश समानी हुई हे भुले नात आप बिना गणिस पूजा करे हुए आए है इसलिए आपका मुठा नहीं चल रहा है आप गणिसी की महीमा तो पड़िये तब भगवान शंकर ने एक सो आठ नामों से गणिस कार्चन किया मिदान में या यारा तो अब बारा नाम तो आप भी बोलीजी सुमुखा एक दंतश्य कपिलो गज करनका लंबो दरस्च लंबो दरस्च लिकटो विग्णनाशो बिनायके दंब्रके दोगनाधक्षो बालचंद्रो गजानना द्वादसेटानि नामानी ये पठेश लियादपी गंगाण पतये नमो नमा गंगल पतये नमो नमा गुड़ प्रयाय नमा गुड़ केशे नमा गुड़ हशे नमा गुरू प्रयाय नमा गुरू रूपाय नमा थाट बवान shrugnaesh ikii gلى निजा तब भगawan ganesh प्रशun न हो गया तब भगवान इन शंकर का गुठा चला है कि फिर तो भगवान शंकर ने दनुस को कान तक ताना वेगा पुस्ववेग बद्दल आ गया है जो कहाओ मूर्थ आ गया है बस भगवान ने जहां तीनों दर्वाजे मिले बोले नात ने दिव्यबान छोड़ दिया हवान शंकर का बान आकास में गया और जाकर के तीनों पुरों को एक साथ में विद्धंस कर दिया वगवाजे करोडो करोडो राक्सस्ते सब राक हो गया पुरे के पुरे सहर थे वो तो सब खत्म हो गए लेकिन अब तीनों पुरों के जलने के बाद राक धरती पर आने लगी तब धरती माता कांप गई मैं सातों समुद्रों के साथ नश्ट जाओंगी मेरी रक्षा करो तब भगवान ने अपना सरीर भश्मांगरागाय महेश्वरागो दर्ती से लेकर आगास तक विशार सरीर बनाया और सारी भश्म को अपने सरीर पर धारण की अमर नाथ के पास कुछ उलका गिरी वहाँ पर आज भी ज्वाला नाम की नदी का जनम हुआ उलका गिरना से अमर कंटक के पास भी बैकर आती है ज्वाला नदी ज्वाला नाम पड़ा उसका भगवान शंकर ने भस्म धारण की देवताओं ने बाजे वजाए पुष्वों की वरसात हुई भगवान शंकर का जोरदार शागत हुआ औरे शंकर भगवाने की देवो